क्या भारत जैसे धर्मनिरपेक्ष देश में किसी एक विशेष धर्म की देवी देवताओं की तस्वीर भारतीय नोटों पर छपनी चाहिए या सिर्फ यह वोट बैंक की राजनीति मात्र का एक खेल है? दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके हमारे देश के प्रधानमंत्री narendra modi जी से एक डिमांड या आग्रह किया है कि भारतीय नोटों पर समृद्धि की देवी माँ लक्ष्मी और विघ्नहर्ता श्री गणेश की फोटो अंकित करवाई जानी चाहिए। arvind kejriwal जी का ऐसा मानना है कि जो हमारी देश की जो अर्थव्यवस्था इकोनॉमी लगातार स्लो डाउन होती जा रही है, उस पर हो सकता है ऐसा करने से कुछ कंट्रोल किया जा सके या हमारी जो इकोनॉमी है उसको उसमें कुछ इम्प्रूवमेंट आ सके। उन्होंने कहा कि जो हमारे एग्जिस्टिंग नोट्स है, मतलब कि जो पहले से note हमारी करेंसी छप चुकी है, उस पर ऐसा करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। जो हमारे नए note छपते जा रहे हैं जिन पर गांधी जी की फ़ोटो है, उसके साथ साथ उन्होंने ऐसा नहीं कहा है कि गांधी जी की फ़ोटो के स्थान पर हम देवी देवताओं की फ़ोटो अंकित करवाएं। उन्होंने कहा है कि गांधी जी की फ़ोटो रहनी चाहिए और प्लस हमारे जो देवी देवता माँ लक्ष्मी और श्री गणेश, उनकी फ़ोटो भी अंकित करवाई जानी चाहिए क्योंकि ये समृद्धि के देवता है। तो ऐसा करने से हो सकता है कि कुछ पॉजिटिव वाइब्स आ जाए, हमारी इकोनॉमी में इम्प्रूवमेंट भी हो सकती है। उनका कुछ ऐसा थॉट्स है। और इसी क्रम में उन्होंने एक दूसरे देश जो कि मुस्लिम बहुल देश है जिसका कि नाम है इंडोनेशिया, 90 से 95% वहाँ मेजोरिटी ऑफ पीपल मुस्लिम है, उसका जिक्र किया है, उसका रेफरेंस दिया है कि वहाँ पे जो 20,000 का note है उस पे श्री गणेश की फ़ोटो अंकित है और जो 50,000 का note है उस पे एक मंदिर की फ़ोटो अंकित है। ऐसा कहा जाता है कि उन्नीस सौ सत्तानवे में जब अन्य सभी देशों देशों की करेंसीज का, मुद्रा का डिवैल्यूएशन हो रहा था, अवमूल्यन हो रहा था, लेकिन जो इंडोनेशिया की करेंसी है जिसपे श्री गणेश की फ़ोटो अंकित है उस पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ा। मतलब कि ओवरऑल इंडोनेशिया की जो मुद्रा या करेंसी है उस पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ा अवमूल्यन का। और अभी भी इंडोनेशिया की बात करें तो रामा रामलीला, रामायण, महाभारत, रासलीला, ये सब वहाँ पे कथाएँ वगैरह देखने और सुनने को मिलती हैं। और अगर बात करें हमारे फॉरेक्स रिजर्व की तो इंडिया सिक्स्थ पोजीशन पे है around the world, sixth position पे है। जबकि जब रशिया और यूक्रेन का वॉर स्टार्ट हुआ था उसके बाद में स्विट्ज़रलैंड के नीचे इंडिया बिलोंग करता था, लेकिन अभी हंड्रेड बिलियन डॉलर से ज़्यादा फॉरेक्स रिजर्व को खर्च करना पड़ा ताकि हमारी जो वैल्यू है ऑफ इंडियन रुपीज़ वो थोड़ी सी काबू में रह सके। लेकिन फिर भी आप करंट टाइम में देखेंगे तो ये 83 हो गई थी, लेकिन अभी 82.47 एक भारतीय रुपया एक अमेरिकी डॉलर के बराबर चल रही है, जो कि सबसे अपने निम्नतम स्तर पे है।
ठीक है, और अभी मैं आपको arvind kejriwal जी की स्पीच सुना देती हूँ।
एक तरफ गांधी जी की तस्वीर है वो एज इट इज रहे, दूसरी तरफ अगर लक्ष्मी जी की और गणेश जी की तस्वीर होगी तो इससे पूरे देश को उनका आशीर्वाद मिलेगा।
भाई साहब ये किस लाइन में आ गए आप?
अभी आपने दिल्ली के सीएम arvind kejriwal के स्पीच को सुना। क्या भारत की गिरती इकोनॉमी को सुधारने का केवल एक ही तरीका बच गया है कि हम जो हमारे इंडियन करेंसीज हैं उन पर भगवान की फ़ोटो को अंकित कर दें? आपके जो भी ओपिनियन होंगे आप इसको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अब हम देख लेते हैं, अगर करेंसीज की बात ही चल रही है तो देख लेते हैं हमारे इंडिया में कहाँ कहाँ पे प्रिंटेड होते हैं ये। ठीक है, तो बेसिकली चार स्थान हैं हमारे इंडिया में, जो कि है नासिक महाराष्ट्र में, देवास एमपी में, मैसूर कर्नाटक में और सालबोनी वेस्ट बंगाल में। ये करेंसीज के जो हमारी प्रिंटिंग प्रेस है वो है। और इसमें से जो नासिक और देवास वाला है, मतलब कि जो नासिक महाराष्ट्र और देवास मध्य प्रदेश वाला है, वो आरबीआई ओन्ड है, मतलब कि आरबीआई के आधिकारिक क्षेत्र में है, गवर्नमेंट है वो। ठीक है, और अगर बात कर ले सिक्कों की, तो सिक्के यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे कैलकटा में, सिक्के यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे कैलकटा में यहाँ पे, और ये एक हैदराबाद में सिक्कों की ढलाई, एक नोएडा में, और एक यहाँ पे मुंबई में सिक्कों की ढलाई होती है। और सालबोनी यहाँ पे वेस्ट बंगाल, और यहाँ पे देवास ये मध्य प्रदेश में, और नासिक महाराष्ट्र और मैसूर कर्नाटक। यहाँ पे क्या होता है, करेंसीज जो note वगैरह होते हैं ना, उनकी छपाई होती है। ठीक है, तो thank you so much for watching this. और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही नाइस इन्फॉर्मेशन पाने के लिए।